क्लिक करेंगे, कलर अपने आप चेंज हो जाएगा। आवाज के अकॉर्डिंगली साउंड जो सुनेगा उसके हिसाब से लाइट जो है वो परफॉर्म करेगी। तो जब हम बात करते हैं photography की या videography की, lighting is the key. Definitely lighting बढ़िया हो तो सारे काम आपके शूट वाइज परफेक्ट निकलते हैं। और अगर आप एक photographer हैं, videographer हैं या कंटेंट क्रिएटर हैं, आपको पता है कि एक बढ़िया लाइट आपके वीडियो में ना चार चांद लगा देगी। आज हम लेके आए हैं DIGITEK की नई लाइट स्टिक, लाइट वॉन्ड भी लोग इसको बोलते हैं, लाइट स्टिक भी बोलते हैं। और ये DIGITEK की तरफ से एक और बजट लाइट है जो कि है 30 वॉट्स की। आज हम इसकी पूरी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और क्या-क्या इस लाइट के फीचर्स हैं, क्या-क्या आपको मिलेगा जब आप ये लाइट खरीदेंगे, चेकआउट करते हैं। तो वीडियो एंड तक जरूर देखना और आगे चलने से पहले अपने फेवरेट चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन हिट करना ना भूलें। तो दोस्तों मार्केट में बहुत सारे लाइट स्टिक्स, लाइट वॉन्ड्स जो हैं अवेलेबल हैं। और अगर हम बजट की बात करें, हमेशा आपने मेरे मुंह से सुना होगा कि जब बजट की बात होती है, DIGITEK is the only brand जो मेरे माइंड में स्ट्राइक करता है, because ये अपने यूजर्स को माइंड में रखते हुए सारी चीजें मार्केट में लाते हैं। ये 30 वॉट की जो लाइट स्टिक है दोस्तों, ये आपको आती है विद अ grid, diffuser और साथ में ये कमाल की क्वालिटी वाले बांडोर्स। अब ये 30 वॉट की होने के साथ साथ आपको इसके साथ ऐप मिलता है जिसके थ्रू आप पूरी की पूरी लाइट को अपने फोन से कंट्रोल कर सकते हैं। वो कैसे होगा वो मैं आपको आगे वीडियो में चल के दिखाता हूं। जब आप लाइट परचेज करेंगे गाइस, ये बॉक्स है जो आपको मिलेगा, यहाँ पे लिखा हुआ है hand held R G B L E D light wand और इसके साथ जैसा मैंने आपको बताया grid, diffuser और barn door सब आपको इसके साथ मिलने वाले हैं। बॉक्स को हम फटाफट अनबॉक्स कर देते हैं, सारी डिटेलिंग जो है हम लाइट खोल के चेक करेंगे। लाइट मैंने ऑलरेडी आपके लिए निकाल रखी है, लेकिन सबसे कमाल की बात क्या है गाइज, इस लाइट के साथ आपको मिलेगा ये कमाल का कैरी केस, जो कि बहुत ही अच्छी बढ़िया क्वालिटी का कैरी केस है। जब आप बॉक्स को खोलते हैं गाइज, इसके अंदर से आपको डेफिनेटली ये लाइट जो है ये तो मिलने ही वाली है और इसके साथ DIGITEK की लाइट का ये है मैनुअल। एक बार इंस्ट्रक्शन जो है ये आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। आपको मिल रहे हैं ये रिमूवेबल diffuser और एंटी ग्लेयर, और ये है आपके ग्रिड्स जिसके साथ आप बहुत ही बढ़िया पैटर्न जो है लाइट के साथ आप अचीव कर सकते हैं। साथ में मिलता है आपको ये USB-C charge करने के लिए। सबसे बढ़िया बात दोस्तों, मार्केट में बहुत सारी लाइट्स, लाइट स्टिक्स अवेलेबल हैं जो आप देखी होंगे, I am sure जितने भी हमारे एक्सपीरियंस लोग हैं यहाँ पे। इस लाइट का प्लस पॉइंट ये है कि आप इसको USB-C charging के साथ यूज़ भी कर सकते हैं। सो, अगर आप कल को शूट पे हैं और आपकी बैटरी ख़त्म हो गई, हमको पावर पॉइंट लेके ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना वो एक्स्ट्रा बैटरीज जो हैं आपको वो लगाने का लफड़ा रहेगा। आपके पास अगर बैटरी पैक भी है, यूएसबी सी के साथ आप इसको चार्ज कर सकते हैं और चार्ज करते हुए यूज़ भी कर सकते हैं। लाइट का जो ग्रिप है गाइस, बहुत ही बढ़िया अच्छा ग्रिप है, बहुत ही स्मूथ, आपको पकड़ने में लग रहा है एक प्रीमियम प्रोडक्ट आपने पकड़ा हुआ है। और पीछे जो है इसके सारे कंट्रोल्स दिए हुए हैं विद द डिस्प्ले. यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है, मैं इसको ऑन करता हूँ और हम इसका जो मोड से अपने मोड्स को चेंज भी कर सकते हैं। लाइट की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सॉफ्ट, नाइस क्वालिटी लाइट। ये लाइट पे मैंने अभी diffuser लगा दिया है और आप आराम से रिमूवेबल जो ये diffuser है, आप ऊपर जो ये स्विच है इसको प्रेस करके आराम से निकाल सकते हैं और वापस दूसरे वाले के साथ सेट कर सकते हैं। तो ये देखो बहुत ही कमाल की अटैचमेंट्स आपको इस बार इस लाइट के साथ मिल रही है। और barn डोर्स जिस हिसाब से आप कुछ सिलेक्टेड एरिया पे लाइट देना चाहते हैं, पूरा खोल के स्प्रेड करना चाहते हैं, वो भी आप कर सकते हैं, वरना आप इसको क्लोज करके अकॉर्डिंगली जैसे पैटर्न या कुछ क्रिएट करना चाहते हैं वो आप इस लाइट के साथ इजीली कर सकते हैं। इस लाइट के कलर टेम्परेचर की दोस्तों अगर हम बात करें, ये 2500 केल्विन से लेके 9900 केल्विन तक आप इसके साथ चेंज कर सकते हैं और अपनी मर्जी से कूल वार्म जैसे भी लाइट आप रखना चाहते हैं वो आप एडजस्ट इससे कर सकते हैं। Zero to hundred percent brightness आप इसके साथ सेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। गाइस अब हम चलते हैं इसके ऐप पे। जैसे ही आप ऐप पे स्विच करेंगे तो इमीडिएटली इसका इंटरफेस इतना बढ़िया है कि ये लाइट को डिटेक्ट कर लेता है और इसको कनेक्ट कर लेता है। देखो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इमीडिएटली लाइट कनेक्ट हो गई है। तो अब हम बात करते हैं लाइट के ऐप की इंटरफेस की। तो नीचे आप देखेंगे यहाँ पे C C T, H S I और इफेक्ट्स तीनों चीज़ें जो है ऐप के साथ आप कंट्रोल कर सकते हैं। अभी जैसे कि भाई इसका पावर जो है मैंने सिर्फ 5% पे रखा हुआ है। मैं अगर इसको फुल यहाँ पे ये 100% करता हूँ तो लाइट 100% मेरे मुंह पे आ रही है, मैं इसको कम करता हूँ यहाँ से और ये हमने पावर को कम किया और लाइट हो गई हमारी 2% पे। अगेन CCT जो इसका केल्विन है, आप इसको कितना कूल रखना चाहते हैं या इसको वार्म रखना चाहते हैं, आप इजीली ऐप के थ्रू देखो आप कैसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ 5600, 6900 and straight up to 9900 kelvin. So ये आप कर सकते हैं। अगेन हम यहाँ नीचे अगर बात करें HSI की, कलर डायल आपको दिया हुआ है, आप जिस हिसाब से जहाँ भी क्लिक करेंगे कलर अपने आप चेंज हो जाएगा। आप देखें एंड बहुत इजी है गाइस। पावर यहाँ पे भी जो भी कलर आपने पिक किया है उसकी पावर मैं बढ़ाना चाहता हूँ तो ये देखो मैंने इसको 100% कर दिया, इसको हम 46% पे ले आए and back to 1%। So colour जैसा आप चाहते हैं नीचे बार के साथ आप यूज़ करेंगे, स्क्रॉल करते हुए आप चेंज कर सकते हैं या सीधा ऊपर जो आपको कलर पसंद है वहाँ पे आप टच करेंगे और ये कलर अपने आप चेंज होता रहेगा। अब बात करते हैं तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट जो मेरा फेवरेट है यार, लाइट स्टिक, वो भी इफेक्ट्स के साथ। हम चलते हैं इफेक्ट्स पे, तो जो इसके सारे इनबिल्ट इफेक्ट हैं वो अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। पहला आ गया ये फ्लैश, आप देखें तो जो वीडियो शूट करने वाले हैं लोग या हमारे क्रिएटर्स हैं, अपने वीडियो पे डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स चाहते हैं, तो उनको ये बहुत पसंद आने वाला है। ये है हमारा पहला इफेक्ट का जो है flash. Next let's go to flash two. इसमें जो आप देखेंगे फ्लैश का जो ड्यूरेशन है वो थोड़ा फास्ट हो गया है। एंड देन लेट्स अगेन, यहाँ पे मैंने इसकी जो इंटेंसिटी है गाइज आप देखेंगे मैंने सेवन परसेंट पे रखी हुई है। मैं चाहूँ तो इसको फुल हंड्रेड परसेंट कर दूंगा, जो आप अभी देखेंगे। मैंने इसको जानबूझ के थोड़ा कम रखा हुआ है। Let's keep it back on seven. अब आते हैं हम टीवी मोड पे। तो जब आप देखेंगे बहुत सारे शॉट्स होते हैं शूटिंग के टाइम पे कि वो दिखता है कि मुंह पे you know ऐसे टीवी देख रहा है, कोई पॉपकॉर्न खा रहा है, ऐसे शॉट्स के लिए आपको ये इफेक्ट ऑलमोस्ट आप इसके साथ अचीव कर सकते हैं। Then let's go to candle. ये देखो कैंडल का इफेक्ट देखो, राइट। जैसे आप डिनर डेट का कुछ शूट कर रहे हो, प्री वेडिंग शूट कर रहे हो, तो वहाँ ये जो सारे लाइटिंग है ना कमाल के आपको हेल्पफुल होने वाली है। Then let's go to flame. ये है हमारा फ्लेम वाला look. And then go to flame two. इस पर अगेन थोड़ा सा जो है इंटेंसिटी ज़्यादा रहती है और आपकी जो ड्यूरेशन है बढ़ जाता है। पुलिस, ये देखो, अगर आपको पुलिस वाला या कुछ ऐसा शॉट देना है जहाँ पे लाइट ब्लिंक करते हुए तो आप ये चेक कर सकते हो। Then we have the ambulance. Again इसकी इंटेंसिटी बढ़ा के दिखाता हूँ मैं आपको कितनी बढ़ जाएगी। Ambulance. Then we have the fire truck. ये देखो ये आ गया जी हमारा fire truck. Then we have the strobe, strobe one. अगर आपको कुछ पापराजी टाइप के कुछ लाइटनिंग वाले अच्छे और शॉट्स डालने हैं, strobe one, strobe two, and here we have the strobe three. तो ये तीन इफेक्ट्स हैं। अगेन देखो गाइज, मैं सब कुछ ऐप पे इजीली कंट्रोल कर पा रहा हूँ, रिकॉर्डिंग साथ में चली रही है, बटन ही दबाना है चेज, तो हमारा ये चेज वाला है इफेक्ट ऑन हो गया। चेज टू में अगेन थोड़े से यहाँ पे इन्होंने टाइम भी आइकन बनाया हुआ और थ्री पे हमारा जो है इफेक्ट्स ऐसा चेंज हो जाता है। Coming to the next one which is a firework. अगर आपको फायरवर्क्स वाले शॉट्स कुछ दिखाने हैं, फायरवर्क के इफेक्ट्स दिखाने हैं, तो ये वन, टू और थ्री चेंज करके आप फायरवर्क्स का भी डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स डाल सकते हैं। Then we have the club, party करनी है, पार्टी के शॉट लेने हैं, म्यूजिक वीडियो करना है, तो ये सारे इफेक्ट्स जो हैं आपको बहुत अच्छे लगने वाले हैं। ये आ गया club two. Then let's go to romantic. Romantic में जो लाइट है मेरे हिसाब से स्लो एंड स्टेडी ये आपको बहुत ही अच्छा फील देगा वीडियो के अंदर। And then we have the music. Music की देखो बात, ये देखो इसके अंदर है एक माइक। सो अगर आप कोई म्यूज़िक वीडियो टाइप का शूट कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि लाइट जो है सिंक करे वीडियो के पे, जो, जो भी गाने चल रहे हैं उसकी बीट पे चेंज होती रहे, तो ये जो है म्यूज़िक काम आएगा। तो I am sure इसके अंदर कुछ छुपाया हुआ है, माइक तो है डेफिनेटली, जो आपकी आवाज़ के अकॉर्डिंगली साउंड जो सुनेगा उसके हिसाब से लाइट जो है वो परफॉर्म करेगी। Then we have the wave one, ये हो गया वेव, और लास्ट है हमारा वेव टू।
तो ये है गाइस पूरा ऐप। मैंने अभी ऐप से लाइट को ऑफ कर दिया, ऑन करते हैं तो ऑन हो गया। वापस मैं इसको लेके जाता हूँ सीसीटी पे और यहाँ हम इसको इंटेंसिटी करते हैं कम। ये लाइट दोस्तों मार्केट में आपको मिलेगी 9000 से 9500 तक। इसका जो बाइंग लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में पेश कर दूंगा, वहां पे जाके इसको परचेज कर सकते हैं। एंड मेरे हिसाब से जैसा मैंने आपको बोला कि अगर आप कंटेंट क्रिएटर हैं, photographer, videographer, एक बढ़िया पोर्टेबल पावरफुल लाइट लेना चाह रहे हैं, 30 वॉट्स की DIGITEK® की ये लाइट ज़रूर चेकआउट करें। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि जाते ही भाई इसको खरीद लो, आपकी मर्जी है, लेकिन जो ये प्राइसिंग है गाइस, अगेन इससे पहले भी जो हम DIGITEK® की लाइट की पहले भी बात कर चुके हैं, अब ये सेकंड जनरेशन वाला इनका 30 वॉट वाला लाइट है। अभी भी मार्केट में अगर आप लाइट स्टिक लेने जाओगे डेफिनेटली आपको 15 से 16 हज़ार के कम में या मिनिमम 13 हज़ार से कम में कुछ नहीं मिलेगा। सो यहाँ पे इतने सारे फीचर्स के साथ इतने सारी चीज़ें आपको इस लाइट में मिल रही है अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़। तो एक बार ज़रूर चेक करना एंड I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। कैसा लगा नीचे लाइक कमेंट करके बताना और मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो के साथ। Thank you so much for watching, bye bye.